फ्रेंड्स, आज हम बात कर रहे हैं yes bank की। yes bank से निकल कर आई है एक बहुत बड़ी खुशखबरी, लेकिन ये खुशखबरी बहुत ही लेट आई और इसकी वजह से आज के बाजार के कारोबार पर इसका इफेक्ट नहीं पड़ा क्योंकि लेट न्यूज आई है। लेकिन न्यूज़ बहुत ही दमदार है। yes bank ने एक बहुत बड़ी अपनी एनपीए की रिकवरी कर ली है। तो क्या है वो न्यूज़ पूरी, उसको हम अच्छे से डिस्कस करेंगे। और साथ में कारोबार के दौरान आज गिरावट हुई, लेकिन बाद में शानदार रिकवरी हुई क्योंकि खरीदारी हो रही है। बड़े फंड हाउस इसमें खरीदारी कर रहे हैं, लेकिन छोटे रिटेल निवेशक अभी भी डरे हुए। छोटे रिटेल निवेशक की तरफ से ही सेल किया जा रहा है माल। तो पूरा का पूरा वीडियो देखें, स्किप ना करें। इसके अंदर आपको सारी की सारी डिटेल जानकारी मिल जाएगी और yes bank कितना मजबूत हो चुका है और कितनी तरह से अपनी तरफ से कितना एफर्ट्स लगा रहा है yes bank का मैनेजमेंट इस yes bank के कारोबार को आगे बढ़ाने में, इस वीडियो के माध्यम से आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। चलो फ्रेंड, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल Online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज बाजार में बैंकिंग सेक्टर में सुबह थोड़ी गिरावट थी, लेकिन बाद में तेजी का माहौल बन गया और इस वजह से yes bank के स्टॉक में भी तेजी बनी। लेकिन जितनी तेजी चाहिए उतनी तेजी नहीं बनी। जितनी पीएसयू बैंक और प्राइवेट बैंकों के अंदर तेजी थी उतनी तेजी yes bank के अंदर नहीं बनी। उसके पीछे वजह है सेलिंग। जो रिटेल इन्वेस्टर अभी भी डर के मारे इसमें माल बेच रहे हैं क्योंकि वो बहुत ज़्यादा मिसगाइड अभी भी किया जा रहा है। उनको एक ही बात बताई जा रही है कि इसकी प्राइस फिर गिर जाएगी, इसकी प्राइस फिर नीचे आएगी, ये बारह पे आएगी, ऐसे डर का माहौल बनाया गया है और इस वजह से रिटेल इन्वेस्टर उसमें से निकलना चाहते हैं। जैसे उनकी प्राइस आ रही है वहाँ से वो एग्जिट हो रहे, वो प्रॉफिट के लिए नहीं रुक रहे। सबसे बड़ी जो उनकी सबसे बड़ी जो व्यथा है रिटेल इन्वेस्टर की, वो सिर्फ अपनी इन्वेस्टमेंट रकम को देख रहे हैं कि जब उनका इन्वेस्टमेंट की जो प्राइस जहां से उन्होंने इन्वेस्टमेंट किया है वो प्राइस आते ही वो एग्जिट होने की कोशिश कर रहे हैं और इसी वजह से माहौल सेलिंग का बना हुआ, लेकिन फिर भी बड़े फंड हाउस इसमें खरीदारी कर रहे हैं। और आज के कारोबार को एक बार डिस्कस कर लेते। आज yes bank का स्टॉक 15.65 पर ओपन हुआ और इसने हाई बनाई है 15.85 की। फिर इसके बाद में गिरावट शुरू हुई और ये लो में चला गया 15.35 के, क्योंकि लगातार सेलिंग प्रेशर बन रहा है। लेकिन एंड में इसमें अच्छी खासी रिकवरी आई है और बाजार में खरीदारी की वजह से इसकी जो क्लोजिंग है वो है से 15.75 पर और करीब एक प्रतिशत के आसपास इसमें तेजी थी। और इसके वॉल्यूम की अगर बात करें तो बीएसई में 68 लाख 51,000 का वॉल्यूम हुआ है और सामने 20 लाख 44,000 की डिलीवरी उठाई गई है और डिलीवरी का परसेंटेज है 29.84%। एनएससी की अगर बात करें तो seven crore ninety lakh fourteen thousand का वॉल्यूम हुआ है और सामने two crore seventy three lakh nineteen thousand की डिलीवरी उठाई गई है और डिलीवरी का परसेंटेज है thirty four point five eight percent. और जो अब सबसे बड़ी खुशखबरी जो निकल कर आई है, yes bank ने रिलायंस अनिल धीरूभाई अंबानी ग्रुप की कंपनी रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलायंस सेंटर सांता क्रूज को yes bank ने 1200 करोड़ में खरीद लिया। बहुत ही शानदार एक एनपीए की रिकवरी है।
एक्चुअल में ये जो खरीदारी हुई है, ये 1200 करोड़ की, ये पुराने एनपीए के लिए हुई है। yes bank ने एक्सचेंज को जानकारी दी है कि उन्होंने रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर से 1200 करोड़ में ये डील की है और उन्होंने रिलायंस सेंटर को खरीद लिया है। लेकिन ये प्रॉपर्टी बैंक ने पैसे देकर नहीं खरीदी है, बल्कि अपने पुराने एनपीए की रिकवरी के तहत की है, यानी एक बड़ी रिकवरी की है। और ऑलरेडी पैसे उनके डूबे हुए हैं रिलायंस ग्रुप में। यह रिलायंस अनिल अंबानी ग्रुप का एक हेड क्वार्टर था। अभी फ़िलहाल yes bank की head office India Bulls centre में है, जो सेंट्रल मुंबई में है। और अब इस नई जगह पे शिफ्ट होगी, यह yes bank की हेड ऑफिस बनेगी रिलायंस सेंटर के अंदर। अनिल अंबानी ग्रुप पर yes bank का फोर थाउजेंड करोड़ का कर्जा है और इस एनपीए की ये रिकवरी हो गई एक बड़ी, बहुत ही बड़ी खुशखबरी है yes bank के लिए। रिलायंस सेंटर बहुत ही प्राइम लोकेशन में अल्ट्रा मॉडर्न एक बिल्डिंग है, जिसका 6.95 लाख स्क्वायर फीट का टोटल एरिया है और इसमें प्लॉट साइज है 15,514 स्क्वायर मीटर की। तो बहुत बड़ी ये साइज है। ये प्रॉपर्टी मुंबई एयरपोर्ट से मात्र 15 मिनट की दूरी पर है और बांद्रा कुर्ला कॉम्प्लेक्स से 20 मिनट की दूरी पर है, यानी बहुत ही प्राइम लोकेशन में ये प्रॉपर्टी है, जो आने वाले समय में और ज़्यादा इसकी वैल्यूएशन बढ़ेगी और इसकी वजह से yes bank के कारोबार में भी वृद्धि होगी, क्योंकि yes bank बिल्कुल अब प्राइम लोकेशन पर अपनी हेडक्वार्टर बनाने जा रही है। इस बिल्डिंग के अंदर 425 फोर व्हीलर के लिए पार्किंग है और साथ में 150 टू व्हीलर के लिए पार्किंग है, यानी कितनी बड़ी जगह है। तो बहुत ही शानदार प्राइम लोकेशन की बिल्डिंग मिली और सबसे बड़ी बात, पूरी तरह से अल्ट्रा मॉडर्न ये बिल्डिंग है, सारी की सारी फैसिलिटी, सारी सुविधाओं से सुसज्जित है। इसमें एक रुपया भी अब yes bank को खर्च करने की जरूरत नहीं है। इंडिया बुल सेंटर से सीधी ये बिल्डिंग अब शिफ्ट हो जाएगी रिलायंस सेंटर के अंदर और बहुत ही ज़्यादा प्राइम लोकेशन में बड़ी जगह पर ये कारोबार अभी करेगी। तो yes bank ने एक बहुत बड़ा अचीवमेंट किया, एक बड़े एनपीए की रिकवरी कर ली है अनिल धीरूभाई अंबानी ग्रुप से। और इससे एक बात साफ जाहिर हो रही है कि yes bank का जो मैनेजमेंट है वो दिन रात मेहनत कर रहा है अपने एनपीए की रिकवरी के लिए और बहुत जल्द इनका एनपीए की रिकवरी हो जाएगी। और जिस तरह से ये yes bank का कारोबार बढ़ रहा है और जिस तरह से उनका मैनेजमेंट मेहनत कर रहा है, ये वो दिन दूर नहीं जब सारा उनका एनपीए रिकवर हो जाएगा और फिर yes bank के अंदर बहुत ही बड़ी भयंकर तेज़ी की संभावना बनेगी। और सबसे बड़ी बात, आज इसमें बड़ी तेज़ी नहीं बनी, उसके पीछे वजह है रिटेल इन्वेस्टर का डर। अभी भी रिटेल इन्वेस्टर मिसगाइड हो चुके हैं लोगों की वजह से। बहुत सारे लोग जो सेल के टारगेट देते हैं कि इसमें गिरावट अभी भी बाकी है और इस वजह से वो अपना माल बेच रहे। अगर आज के कारोबार की बात करें तो हमने दो तीन जो बड़ी ब्लॉक डील है उसको डिस्कस करेंगे और उससे आपको भी बात समझ में आएगी, क्योंकि जो खरीदारी हो रही है वो बड़े फंड हाउस की तरफ से हो रही है, लेकिन जो माल बेच रहे हैं वो रिटेल इन्वेस्टर है। तो हम तीन डील को डिस्कस करेंगे। जो पहली बड़ी खरीदारी हुई फ्रेंड वो है दस बजकर चौंतीस मिनट पर फिफ्टीन पॉइंट सिक्स फाइव की प्राइस से बारह लाख शेयरों की खरीदारी की गई थी। उसके बाद बारह बजकर अठारह मिनट पर फिफ्टीन पॉइंट फाइव फाइव की प्राइस से तेरह लाख शेयरों की खरीदारी की गई है और उसके बाद तीन बजकर इक्कीस मिनट पर फिफ्टीन पॉइंट सेवन फाइव की प्राइस से ग्यारह लाख शेयरों की खरीदारी की गई है। तो ये सारी खरीदारी है, मैंने इसका मतलब ये हो गया कि कोई भी बड़ा फंड हाउस इसमें माल नहीं बेच रहा है, माल बेच रहे हैं सिर्फ रिटेल इन्वेस्टर जो पैनिक कर गए और अभी भी उनको विश्वास नहीं हो रहा है कि yes bank की प्राइस बढ़ सकती है और इसीलिए वो अपना माल लगातार बेच रहे और लॉस बुक कर रहे। और कई लोग अपनी जो प्राइस जहाँ से उन्होंने इन्वेस्टमेंट किया वो प्राइस आते ही बाहर निकल रहे हैं। और काफ़ी लोगों की जो खरीदारी भी है तो फिफ्टीन रुपीज़ और सिक्सटीन रुपीज़ के आसपास है, तो वो कोशिश कर रहे हैं कि उनका जो भी निवेश है वो निकल जाए तो वो बाहर निकल जाए, परंतु यहीं पर वो बड़ी गलती कर रहे हैं क्योंकि इसमें बड़ी तेज़ी की संभावना बन रही है, क्योंकि अभी अप्रैल शुरू हो चुका है और यहाँ से अब क्वार्टर फोर के रिजल्ट की तैयारी होगी और जैसे ही क्वार्टर फोर का रिजल्ट आएगा तो यहाँ से इसको एक नया फ्रेश ट्रिगर मिल जाएगा और इसमें बड़ी तेज़ी बनेगी। और मैं लगातार आपको बोलता हूँ कि इसकी तेज़ी बनेगी, तो फ्रेंड्स थोड़ा विश्वास रखिए, इसमें तेज़ी ज़रूर बनेगी, थोड़ा सा इंतजार कीजिए क्योंकि इसकी जो प्राइस बहुत ज़्यादा फेयर है। ये वैल्यूएशन जो बताई जा रही है कि इसकी छः आठ होनी चाहिए वो बिल्कुल गलत बात है। इसकी जो फेयर वैल्यू है फोर्टीन रुपीज़ की है और जितने भी फंड हाउस है, बड़े जो इन्वेस्टर है उनको पता है इसकी फेयर वैल्यू फोर्टीन है और जैसे इसकी प्राइस फोर्टीन के आसपास आती है बहुत ही भयंकर खरीदारी शुरू हो जाती है। और काफ़ी लोगों को जब फोर्टीन के आसपास खरीदारी होती है और बड़े फंड हाउस तो सेवनटीन के आसपास माल बेच भी सकते हैं। तो मैंने आपको पहले ही बोल दिया है प्राइस की लेंथ बनी है वो है साढ़े पंद्रह से लेकर साढ़े सत्रह के आसपास रहेगी काफ़ी समय तक, जब तक कि रिजल्ट डिक्लेयर ना हो जाए क्वार्टर फोर का। तो आपको इस समय खरीदारी का मौका है, अगर आपने निवेश नहीं किया तो इस लेवल पर भी आप निवेश कर सकते हैं। पंद्रह के ऊपर ये बहुत मजबूत है, अगर ये पंद्रह से नीचे जाता है तो स्टॉक कमजोर दिखता है, लेकिन yes bank का स्टॉक फिफ्टीन के ऊपर बहुत ज़्यादा मजबूत है और आज भी इसने अच्छी खासी क्लोजिंग दी है, पॉजिटिव क्लोजिंग है। आगे इसमें तेजी जरूर बनेगी, लेकिन थोड़ा से रिटेल इन्वेस्टर डरे हुए हैं और उनकी वजह से बड़ा सेलिंग प्रेशर की वजह से बड़ी तेजी नहीं बन पा रही, लेकिन बहुत जल्द इसमें तेजी बनेगी। और इन्होंने एक बहुत बड़ा एनपीए की रिकवरी की है। इस तरह से लगातार yes bank एक अचीवमेंट करे जा रही है अपने और उनके कारोबार को भी लगातार बढ़ा रही है, अपने बिजनेस को भी डाइवर्सिफाई कर रहे हैं, बहुत सारे सेक्टर में एंट्रियाँ कर चुके हैं। आने वाले समय में yes bank बहुत ज़्यादा मजबूत बनेगा। yes bank ने रिलायंस अनिल अंबानी ग्रुप का जो मेन हेडक्वार्टर यानी रिलायंस सेंटर को अपने कब्जे में ले लिया, उसका दो मैसेज क्लियरली जा रहे हैं। एक तो यह है कि अब yes bank पूरे एग्रेसिव तरीके से अपने एनपीए की रिकवरी करेगी। दूसरों के लिए यह मैसेज है कि आपने अगर yes bank के पैसे को डुबाया है तो वो आपसे वसूल किए जाएंगे, आपकी प्रॉपर्टी को बेचकर उनको कब्जे में लेकर भी पैसे वसूल किए जाएंगे। ये सबके लिए स्ट्रिक्टली एक मैसेज जा रहा है। साथ में अब प्राइम लोकेशन पे शिफ्ट होगी yes bank की हेडक्वार्टर, तो उसकी वजह से कारोबार में काफ़ी वृद्धि होगी क्योंकि ये बांद्रा कुर्ला कॉम्प्लेक्स से बहुत ज़्यादा नज़दीक है और मुंबई एयरपोर्ट से भी ज़्यादा नज़दीक है, तो इससे इसके कारोबार में ज़्यादा वृद्धि होगी। बड़े-बड़े कॉर्पोरेट हाउस अब yes bank के साथ में कारोबार में इंटरेस्ट लेंगे और ये बहुत बड़ा एक नया चैनल खुलने वाला है yes bank के लिए। तो एक बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव डिसीजन लिया गया है yes bank की तरफ से। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंस एडवाइजर से एक बार एडवाइजर ले लें या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.